मई 2024 में सूर्य वृष राशि में जा रहे हैं, जहां वह शुभ परिणाम देंगे, लेकिन साथ ही धन देने वाले दोनों ग्रहों गुरु और शुक्र को भी वह अस्त कर रहे हैं। तो इसका आप पर यानी सभी 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा और हमें क्या अच्छे उपाय करने चाहिए, इस वीडियो में मैं आपको विस्तार से बताऊंगा। ओम नमः शिवाय। मैं अंशुमान आपका स्वागत करता हूं। आसमान के ग्रह सूर्य पृथ्वी तत्व की राशि वृष में आ रहे हैं। इसका सभी 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या उपाय करने चाहिए, विस्तार से समझेंगे। सूर्य वृष राशि में आते हैं तो सभी 12 राशियों को क्या कॉमन परिणाम देते हैं और तीन कॉमन उपाय जो सभी 12 राशियों को करने चाहिए वो क्या हैं, यह वीडियो के शुरू में ही मैं बता दूंगा और हर राशिफल के साथ बार-बार रिपीट नहीं करूंगा। इन सब बातों को बताने के बाद सभी 12 राशियों का राशिफल मैं एक-एक करके बताऊंगा। तो अगर आपको यह सारी बातें विस्तार से उपाय सहित समझनी है तो अभी आप वीडियो देखना जारी रख सकते हैं। अगर सिर्फ राशिफल सुनना चाहते हैं, उपाय नहीं जानना चाहते हैं, तो वीडियो को कुछ मिनट आगे बढ़ाकर आप अपना राशिफल सुन सकते हैं। सबसे पहले यह राशि परिवर्तन कब हो रहा है? 14 मई 2024 को सूर्य वृष राशि में जाएंगे, जहां वह 15 जून 2024 तक रहेंगे। हिंदू पंचांग या कैलेंडर में इस महीने को ज्येष्ठ मास कहते हैं। ज्येष्ठ मास विष्णु भगवान और हनुमान जी को प्रिय मास माना जाता है। सूर्य जब वृष राशि में इस महीने में यहाँ आ रहे हैं तो वह त्रिग्रही योग बना रहे हैं, यानी वह तीन ग्रहों के योग में बैठेंगे। सूर्य स्वयं तो वृष राशि में आ ही रहे हैं, जहां पहले से ही बृहस्पति और शुक्र मौजूद हैं। तो बृहस्पति और शुक्र अस्त भी हो रहे हैं, जिससे उनके प्रभावों में कुछ कमी आएगी। उनके भी क्या उपाय करने चाहिए, वीडियो में हम इस बात को समझेंगे। देखिए, सूर्य क्या है इसको समझना पड़ेगा, तभी हम यह जान पाएंगे कि वृष राशि में वह परिणाम क्या देंगे। और यह सूर्य जो है वह हमारा ज्योतिष का सूर्य होने के साथ-साथ आध्यात्मिक जगत का सूर्य भी है। मेरे गुरुजी कहते थे, ज्योतिष अगर गुलाब का फूल है तो आध्यात्म उसकी सुगंध है। बिना फूल को देखे सुगंध को हम नहीं समझ सकते, वैसे ही बिना सुगंध के हम फूल को महसूस नहीं कर सकते। तो सबसे पहले सूर्य वृष राशि में जाने पर क्या करते हैं, पहले समझिए सूर्य हैं क्या। देखिए, सूर्य परमात्मा का दृश्यमान स्वरूप है इस सृष्टि में, यानी परमात्मा के जिस स्वरूप को हम भौतिक जगत में अपनी भौतिक आँखों से देख सकते हैं वह सूर्य है। इसीलिए सूर्य को सूर्य नारायण भी कहा जाता है। ज्योतिष में सूर्य को आत्मा कहा जाता है। सूर्य के रूप में ही परमात्मा 12 महीनों में 12 राशियों में भ्रमण कर ऋतु परिवर्तन करते हैं और सृष्टि का पालन करते हैं। सूर्य जिस राशि में जाते हैं उस राशि के गुणों को प्रभावित व प्रकाशित करते हैं। उस राशि में जो ग्रह बैठे होते हैं उन्हें भी वह प्रकाशित करते हैं, क्योंकि सूर्य का तो गुण ही है प्रकाश देना। देवता सभी महर्षि कश्यप और माता अदिति की संतान है। अदिति की संतान होने के कारण देवताओं को आदित्य भी कहा जाता है। सूर्य भी एक आदित्य है। ऋग्वेद कहता है 12 आदित्यों से सृष्टि का संचालन होता है। भगवान विष्णु को भी एक आदित्य कहा गया, क्योंकि वह भी माता अदिति के गर्भ से उत्पन्न हुए थे वामन अवतार में, इसलिए उन्हें आदित्य कहा गया। भगवान गीता में विभूति योग अध्याय 10 श्लोक 21 में स्वयं कहते हैं, आदित्यानाम अहम विष्णु ज्योतिषम रविः अंशुमान मरीचिः मारुतम अस्मि नक्षत्राणाम अहम शशि। अदिति के 12 पुत्रों में मैं विष्णु हूँ, प्रकाशमान वस्तुओं में मैं सूर्य हूँ, तो मुझे मरुतों में मरीचि जान और रात के आकाश में तारों के बीच चंद्रमा समझ। यह विष्णु का स्वरूप ही है जो सूर्य के रूप में हमारा पालन करता है। तो यह विष्णु रूप सूर्य जब वृष राशि में जाएंगे तो क्या करेंगे? देखिए, वृष जो है वह पृथ्वी तत्व की राशि है। पृथ्वी में पालन करने का गुण होता है। The earth nourishes and sustains life. ज्योतिष में भी काल पुरुष कुंडली के दूसरे भाव में यह वृष राशि आती है। दूसरे भाव से हम मुंह का विचार करते हैं, मुंह से हम खाना खाते हैं, बोलते भी हैं, तो खाने के रूप में यह हमारी शरीर की पुष्टि करती है राशि। दूसरा भाव धन का भी भाव है, इसीलिए यह जो वृष राशि है यह शुक्र की राशि यानी लक्ष्मी की राशि है। धन से ही हमारे प्राण और परिवार की पुष्टि होती है। Money moves the order of this world. इसलिए विष्णु जब शुक्र की राशि में जाते हैं तो एक तरह का योग बनता है जिसे हम कुबेर योग भी कहते हैं। और अभी तो स्वयं बृहस्पति भी इसी राशि में है, तो कुबेर योग बना हुआ है। तो सूर्य नारायण का भी इस राशि में जाना इस कुबेर योग की पुष्टि करता है। धन के लिए यह एक अच्छी बात होती है। आप कहेंगे कि यह शुक्र की राशि है जो सूर्य के मित्र तो नहीं है। यस, यह बात तो सही है, लेकिन नक्षत्रों पर भी विचार कीजिए। इस राशि में 3 नक्षत्र आते हैं, कृतिका, रोहिणी और मृगशिरा। कृतिका सूर्य का स्वयं का नक्षत्र है, रोहिणी उनके मित्र चंद्रमा का और मृगशिरा उनके मित्र मंगल का। तो जो तीनों नक्षत्र हैं इस राशि में वह सूर्य को अति प्रिय हैं, इसलिए सूर्य इस राशि में जाने पर धन की वृद्धि करते हैं, समाज में सुख जरूर देते हैं। अब क्या सावधानी रखनी चाहिए, इस बात को जाने बिना हम उपायों को समझ नहीं पाएंगे। तो इन बातों पर विचार करके फिर राशिफल जानने से पहले अगर अभी तक आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो आपसे एक विनम्र निवेदन, मेरे चैनल को कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें और सब्सक्रिप्शन बटन के साथ लगी घंटी को भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि भविष्य में जब मैं ऐसे वीडियोस बनाऊं आपको उनकी सूचना तुरंत मिल सके। तो अब सावधानियों पर बात करते हैं। देखिए, सूर्य वृष राशि में जाते हैं तो भौतिक बनाते हैं, भौतिकतावादी बढ़ जाता है इंसान का स्वभाव, ओवर्टली मटेरियलिस्टिक हो जाते हैं लोग, क्योंकि यह धन की राशि है, संसार की राशि है, पृथ्वी में पकड़ने का गुण होता है। सूर्य आसमान का ग्रह है, याद रखिएगा। वह जब धरती की राशि में आएगा तो उसमें जड़ता भी आ जाती है और यह जड़ता आध्यात्मिक रूप में स्पष्ट होती है। अगर आप जिन चीज़ों का संग्रह करते हैं उनका यूज सिर्फ अपने ही फायदे या पोषण के लिए करते हैं। गुरु और शुक्र धन के दोनों ग्रह भी अभी अस्त हैं। जब धन के ग्रह अस्त हों तो यह संदेश क्या है कि उन ग्रहों की ऊर्जा का इस्तेमाल आप स्वयं के पोषण से अधिक समाज की भलाई के लिए करें। वर्क फॉर ग्रेटर कॉज, यानी अभी आप स्वयं पर ही अगर केंद्रित रहेंगे तो यह अच्छा नहीं है। लेकिन जो लोग समाज सेवा के कार्यों में हैं, बैकरूम बॉयज़ हैं, जो प्लानिंग करते हैं या किसी तरह का एडवाइजरी में है, कंसल्टेंसी में है, दूसरों का भला करते हैं, उन सब लोगों के लिए यह एक अच्छी बात होती है क्योंकि वह स्वयं से अधिक दूसरों के लिए जीते हैं। तो ऐसे सब लोगों के लिए तो अच्छा है। अगर आप ऐसे नहीं हैं तो ऐसा बनने का प्रयास ज़रूर कर सकते हैं। मात्र एक यही सावधानी है, बाकी कोई विशेष सावधानी या बुरी बात तो होने वाली है नहीं सूर्य के वृष राशि में जाने से। अब उपायों पर बात करते हैं। जैसा मैंने कहा था, सूर्य नारायण के रूप में हमारे सामने प्रस्तुत रहते हैं और हमारा पालन करते हैं। नारायण को एकादशी पसंद है। हर महीने में दो एकादशी आती है तो साल में 24 एकादशियाँ आती हैं, लेकिन ज्येष्ठ के महीने में निर्जला एकादशी आती है। यह विष्णु को सर्वप्रिय एकादशी है। अगर आप 24 में से सिर्फ यह एक निर्जला एकादशी भी कर लेते हैं तो आपको सभी एकादशियों को करने का पुण्य मिलता है। तो ज्येष्ठ पक्ष के शुक्ल पक्ष की एकादशी को हम निर्जला एकादशी कहते हैं। इस साल वह 18 जून को पड़ रही है। आप उस दिन एकादशी का व्रत रख सकते हैं, विष्णु की आराधना कर सकते हैं। दोनों में से कोई एक भी करें तो भी कल्याण ही रहेगा। गंगा दशहरा भी आता है जब सूर्य ज्येष्ठ राशि में यानी ज्येष्ठ के महीने में होते हैं। ज्येष्ठ शुक्ल दशमी को गंगा दशहरा आ रहा है 16 जून को। आप गंगा जल से स्नान करें या जो लोग गंगा किनारे रहते हैं गंगा को जाकर अपनी कृतज्ञता व्यक्त करें। गंगा में जाकर दीप जलाएं, फूल प्रवाहित करें, अच्छा रहेगा। आप चाहें तो उस दिन उपवास भी रख सकते हैं। एक और महत्वपूर्ण बात, इसी दिन शनि जयंती भी आती है जब सूर्य वृष राशि में है और ज्येष्ठ का महीना है। ज्येष्ठ अमावस्या को ही शनि जयंती आती है। इस साल 6 जून को शनि जयंती आ रही है। इसी कारण यह महीना ज्येष्ठ का हनुमान जी को अति प्रिय है। एक तो यह विष्णु का भी महीना है, शनि जी की भी जयंती आती है और हनुमान जी को भी यह प्रिय महीना है। तो देखिए, सूर्य वृष राशि में जा रहे हैं तो कितनी अच्छी बातें हो रही हैं। आप इन तीन में से कोई भी एक उपाय भी करेंगे तो भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। गुरु और सूर्य के योग को हम धर्मात्मा योग कहते हैं, क्योंकि गुरु धर्म के ग्रह हैं और सूर्य आत्मा के ग्रह हैं। इसलिए जब यह दोनों ग्रह किसी राशि में मिलते हैं तो धर्मात्मा बनाते हैं। जो लोग धर्मात्मा हैं उनके लिए तो क्या ही कहना, और जो लोग बनना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छा योग कहा जाता है। इसलिए हम कहते हैं जब ऐसे योग हो तो गुरु दीक्षा के लिए सबसे अच्छा समय होता है, इनिशिएशन के लिए, मंत्र इनिशिएशन के लिए। कोई नई साधना शुरू करना चाहते हैं, सर्वोत्तम समय है। जैसा मैंने कहा था, यह विष्णु को बड़ा प्रिय महीना है, और मैंने कहा था यह हनुमान जी को बड़ा प्रिय महीना है। हनुमान जी से बड़े साधक तो सृष्टि में दूसरे नहीं हैं। हर वक्त साधना में ही रहते हैं, राम नाम की साधना में। तो किसी तरह का नाम जप करते हैं आप, मंत्र जप करते हैं, नई साधना शुरू करते हैं, करना चाहते हैं, कर रहे हैं, उन सब चीज़ों में आपको बहुत लाभ होगा। अब हम सभी बारह राशियों का राशिफल एक एक करके देखते हैं। मेष राशि से शुरुआत करते हैं। मेष राशि के लिए सूर्य दूसरे भाव में जा रहे हैं। आपके पांचवें भाव के स्वामी हैं, एक धन भाव के स्वामी दूसरे धन भाव में जा रहे हैं। अच्छी बात है, पांचवा लक्ष्मी स्थान है, धन का भाव है, और दूसरा तो आपकी ट्रेजरी है ही। तो लक्ष्मी के स्वामी जब बैंक के घर में जाएंगे, ट्रेजरी के घर में जाएंगे, तो आपके लिए अच्छी संभावनाएं लेकर आएंगे। वैसे भी वह अपने स्थान से दसवें भाव में जा रहे हैं, तो कर्म की भी पुष्टि वृद्धि करेंगे। दूसरा भाव कर्म भाव भी है, और पांचवें भाव के स्वामी है, वहां से उनका दसवां गोचर हो रहा है अपनी जगह से, दसवां भाव कर्म भाव होता है। तो दूसरे और दसवें भाव, पांचवें भाव, इन तीनों भावों का संबंध जुड़ गया, अच्छा है आपके लिए। यहाँ पर वह देखिए तो आपके भाग्य के स्वामी बृहस्पति के साथ बैठे होंगे। दो लक्ष्मी स्थान यानी पांचवें नौवें भाव के स्वामी मिलकर अगर दूसरे भाव में बैठेंगे तो लक्ष्मी की वृद्धि जरूर करेंगे। और लक्ष्मी का ग्रह शुक्र भी आ रहा है इसी महीने में वहीं पर। तो पैसे कमाने के लिए मेष राशि वाले लोगों के बड़े रास्ते खुलते जा रहे हैं। हाँ, धन का कुछ व्यय ज़रूर होगा, लेकिन वह धार्मिक कार्यों पे होता हुआ या पारिवारिक सुख की चीज़ों को खरीदने में होता हुआ अधिक दिख रहा है। घूमने फिरने के भी अच्छे योग बन रहे हैं।
एक बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा, कुछ खर्चे आपके कंट्रोल से अधिक होंगे। सिर्फ अत्यधिक विलासिता पर खर्च करने से बचिए, यानी पैसों की फिजूल खर्ची से आपको बचना चाहिए। बाकी यहाँ अच्छे परिणाम देते हुए सूर्य दिख रहे हैं। वाणी पर कंट्रोल रखिए। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं उन्हें कर लीजिए। वृष राशि के लिए सूर्य आपकी राशि के ऊपर से जा रहे हैं। सूर्य जब राशि के ऊपर से जाते हैं तो स्वभाव में कुछ गर्मी देते हैं, लेकिन प्रभाव क्षेत्र में भी वृद्धि करते हैं, क्योंकि सूर्य हमारे प्रभाव के ग्रह बनते हैं, आत्मा का बल दिखाते हैं। आप लोगों के लिए वह आपके चौथे भाव के भी स्वामी बनते हैं, केंद्र भाव के, और वहाँ वह पहले ही भाव में यानी राशि में ही आपकी राशि के स्वामी शुक्र के साथ भी बैठेंगे इस महीने, क्योंकि शुक्र इसी महीने में 20 मई को वृष राशि में आ जाएंगे। तो सूर्य और शुक्र का योग बनेगा। सूर्य चूंकि केंद्र भाव के स्वामी हैं और पहला भाव यानी राशि का भाव केंद्र और त्रिकोण दोनों कहा जाता है, तो यहाँ केंद्र त्रिकोण राजयोग बनाएंगे आप लोगों के लिए, बहुत शुभ हम कह सकते हैं। हाँ, यह बात ज़रूर है कि आपकी राशि के स्वामी शुक्र अस्त होंगे, लेकिन सूर्य तो आप लोगों को अच्छा ही परिणाम दे रहे हैं। फिर भी यहाँ समस्याएं क्या हो सकती हैं, आपके अपने स्वभाव के कारण कुछ आपसी रिश्तों में खटास हो सकती है, खासतौर पर दाम्पत्य जीवन में, क्योंकि यहाँ से सूर्य की सीधी दृष्टि आपके सातवें भाव पर जा रही है। स्वभाव में नरमी बनाए रखें तो अच्छा रहेगा। दूसरों से बात करते समय अहम का परित्याग करें, अच्छा रहेगा। पैसे कमाने के लिए, वर्क लाइफ में आगे बढ़ने के लिए यह एक अच्छा योग ज़रूर बनता है। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं उन्हें आप कर लीजिए। मिथुन राशि के लिए सूर्य आपके बारहवें घर से गोचर करेंगे। भ्रमण बढ़ जाएगा आपका। जो लोग सेल्स एंड मार्केटिंग के क्षेत्रों में हैं उनके लिए अच्छा है, वह बहुत अधिक भाग दौड़ में रहेंगे और उन्हें इसका कुछ लाभ भी ज़रूर मिलेगा। देखिए, यहाँ पर सूर्य आपके तीसरे घर के स्वामी हैं जो स्वयं ट्रैवल्स को दिखाता है, और बारहवें घर में बैठे हैं जो स्वयं ट्रैवल का ही घर है। तो अगर आप ट्रैवल करना चाहते हैं, ट्रांसफ़र लेना चाहते हैं, रीलोकेट होना चाहते हैं, विदेश जाना चाहते हैं, इन सब बातों के लिए तो यहाँ पर सूर्य का यह गोचर आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि जब सूर्य इस राशि में बैठे होंगे उसी समय बुध भी इनके साथ आकर मिल जाएंगे। तो राशि के स्वामी भी बैठेंगे विदेश भाव में। यह भी विदेश जाने के लिए जो लोग इच्छुक हैं उनके लिए बहुत अधिक अच्छे मौके प्रस्तुत करेगा। वृष राशि के स्वामी शुक्र जो आपके बारहवें घर के मालिक है वो भी यहीं बैठे हैं। तो यहाँ बहुत सारी अच्छी बातें सूर्य ट्रिगर कर रहे हैं। हाँ, खर्च बढ़ रहा है और सेहत संबंधी समस्या हो सकती है। सेहत पर आपका धन खर्च होगा, व्यय होगा। तो इन बातों को आपको सावधान रहना चाहिए। आपके कर्म भाव के मालिक बृहस्पति भी यहीं बारहवें घर में सूर्य के साथ बैठे हैं। तो सूर्य गुरु का यह योग जो बाहर के लोगों के लिए अच्छा है, यानी जो लोग अपना देश छोड़कर बाहर बस चुके हैं उनको वहाँ अपनी जगहों पर नौकरी में तरक्की देखने को मिलेगी। अपने देश में भी जो लोग हैं रिलोकेट नहीं हो पाए हैं, अगर किसी बाहर की कंपनी में नौकरी ढूंढ रहे हैं मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन में, उनके लिए यहाँ अच्छी संभावनाएँ दिखती हैं। फिर भी सेहत की समस्या, खासतौर पर लीवर की और आंखों की समस्या, इनसे आपको बचना पड़ेगा। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं उन्हें कर लीजिए। कर्क राशि के लिए सूर्य का गोचर ग्यारहवें घर में हो रहा है। ग्यारहवें घर से गोचर करते हुए सभी ग्रह धन लाभ कराते हैं और समाज में प्रभाव में वृद्धि करते हैं। ग्यारहवां भाव हमारे मित्रों का और सामाजिक सर्कल को दिखाता है। तो जो लोग सोशल फील्ड में अधिक इन्वॉल्व्ड हैं, जैसे किसी इन्फ्लुएंसर हैं या कोई कॉन्ट्रैक्ट का काम करते हैं, सरकार से जुड़े हुए जिनके काम हैं, उन सब लोगों के लिए यहाँ पर अच्छी संभावनाएं दिखती हैं। पैसे कमाने के नए नए रास्ते खुलेंगे। सूर्य आप लोगों के लिए आपके दूसरे धन भाव के स्वामी हैं और ग्यारहवें धन भाव में ही जा रहे हैं। तो एक धन भाव का स्वामी दूसरे धन भाव में जाएगा, धन कमाने के रास्ते बढ़ेंगे। वहाँ शुक्र भी उनके साथ हैं, तो यह बहुत सारी अच्छी बातें, संभावनाएं सूर्य दे रहे हैं ज़रूर। हाँ, एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा अवश्य कि आपके भाग्य के स्वामी बृहस्पति अभी अस्त हैं, सूर्य के साथ ही हैं, अस्त हैं। सूर्य गुरु का अच्छा योग बना हुआ है, इसे हम धर्मात्मा योग भी कह सकते हैं, क्योंकि सूर्य अगर धर्म है तो बृहस्पति भी धर्म और आत्मा को दिखाते हैं। यहाँ यह सारी बातें तो अच्छी दिख रही हैं, लेकिन भाग्य का मालिक का अस्त होना कुछ चीज़ों में आपको समस्याएं ज़रूर दे सकता है। संभल कर आपको रहना चाहिए। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं उन्हें ज़रूर कर लीजिए। सिंह राशि के लिए सूर्य आपकी राशि के स्वामी हैं और दसवें भाव में गोचर कर रहे हैं। दसवां भाव कर्म का भाव है और वहीं शुक्र जो वहाँ के स्वामी हैं वह भी वहीं पर बैठे हुए हैं। यहाँ बहुत सारे लोगों के लिए काम में सूर्य अच्छी संभावनाएं ज़रूर लेकर आ रहे हैं। अगर आप प्रमोशंस के लिए ड्यू हैं तो आपके प्रमोशन सूर्य इस महीने में लेकर आएंगे, या अगर आपके अप्रेजल्स होने वाले हैं तो आपको पॉजिटिव अप्रेजल्स मिल जाएंगे। कोई नई नौकरी जिसके लिए आप प्रयास कर रहे थे बहुत समय से, इस समय में अगर आप अपने एफर्ट्स बढ़ा देंगे तो नई नौकरी में भी आपको ज्वाइनिंग हो सकती है। हाँ, वर्क प्लेस पर किसी तरह के विवाद से अपने आप को बचाइए, सबोटाज से बचाइए, इसका खतरा तो आपके लिए हमेशा रहेगा। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं उन्हें कर लीजिए। कन्या राशि के लिए सूर्य का गोचर आपके नौवें भाव से होगा। राशि के स्वामी बुध भी 31 मई को सूर्य के साथ मिलकर यहाँ बैठ जाएंगे, यानी वो भी वृष राशि में आ जाएंगे। तो राशि के स्वामी के साथ जब भी सूर्य मिलते हैं तो राशि को बल ज़रूर देते हैं।
यहाँ पर लेकिन आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि सूर्य आप लोगों के लिए ट्रैवल और ट्रांसफ़र के स्वामी बनते हैं बारहवें घर के, और नौवें घर से जहाँ से हम यात्राओं का विचार करते हैं वहाँ पर बैठे हुए हैं। और राशि के स्वामी भी जब वहाँ आ जाएंगे तो यह निश्चित दिखता है कि आप लोगों में से बहुत लोगों का रीलोकेशन होगा, नौकरी में ट्रांसफ़र हो सकता है या कुछ एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी वर्क प्लेस पर मिल सकती है, जिसकी वजह से भाग दौड़ बढ़ सकती है और टेम्पररी रूप में कहीं जाना पड़ सकता है। पिता की सेहत को लेकर कुछ चिंताएं हो सकती हैं। आप लोगों को स्वयं की सेहत का भी ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि यहाँ सूर्य आप लोगों को तकलीफ़ें दे सकते हैं। ख़ास तौर पर लीवर की, स्प्लीन की अगर किसी को ऑलरेडी प्रॉब्लम है उसे संभल कर रहना चाहिए। तीर्थ स्थल की यात्रा करें, आपकी बहुत सारी समस्याएं सुलझ जाएंगी, क्योंकि नवा घर भाग्य और धर्म का भी है और सूर्य तो धर्म के ग्रह हैं ही। वहाँ वह देखिए, वह बृहस्पति के साथ भी बैठे हुए हैं, क्योंकि बृहस्पति भी वृष राशि में है और यहाँ के स्वामी तो बैठे हुए हैं ही। तो धर्म का उदय होगा, आप में से बहुत लोगों की धार्मिक इच्छाएं बढ़ेंगी, अवस्थाएं में उन्नति होगी और यात्राओं के बहुत सारे योग बनेंगे। यहाँ कन्या राशि वाले लोगों के लिए सूर्य का गोचर मिश्रित परिणाम दे रहा है। अच्छे फलों की वृद्धि करनी है तो यात्राओं पर जाएं और वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं उन्हें ज़रूर कर लीजिए। तुला राशि के लिए सूर्य आपके अष्टम भाव में आठवें घर से गोचर करेंगे। सूर्य का अष्टम गोचर स्वास्थ्य की समस्याएं देता है और धन के मामले में अनिश्चितता बढ़ाता है, लेकिन आठवां घर मोक्ष त्रिकोण का भी भाव है, गुरु के चरणों को बताता है और सूर्य यहाँ बृहस्पति के साथ ही बैठे हुए हैं जो धर्म के प्रतीक हैं। तो सूर्य और गुरु का धर्मात्मा योग बना हुआ है अष्टम भाव में, जिसे हम ध्यान, समाधि और आध्यात्मिक यात्राओं का घर कहते हैं। गुरु के प्रति जो निष्ठावान रहेंगे, धार्मिक यात्राओं पर जाएंगे, उनके लिए यहाँ सूर्य अच्छे परिणाम देगा, अचानक से धन लाभ भी करा सकता है, लेकिन भाग दौड़ आपकी बहुत अधिक बढ़ी रहेगी। सूर्य का यहाँ आपको यह संदेश है कि बाहर की यात्राओं से अधिक अंदर की यात्रा की तरफ आएं। आठवें घर में आपके चार ग्रहों का योग बनेगा जब सूर्य इस राशि में है। सूर्य आ रहे हैं, बृहस्पति और शुक्र पहले से ही वहाँ बैठे मिलेंगे, यानी बृहस्पति तो हैं और शुक्र 20 मई को आ रहे हैं, बुध भी 31 मई को इसी वृष राशि में आएंगे। तो आपके अष्टम भाव में चार ग्रहों का गोचर होगा। यह गोचर स्पष्ट रूप से बता रहा है कि आपको अंतर्मुखी होना चाहिए, साधना में प्रवृत्ति बढ़ानी चाहिए। जो लोग आध्यात्मिक प्रवृत्ति के लोग हैं उनके लिए तो यहाँ विंडफॉल ऑफ लक दिखता है in terms of spiritual growth. जो लोग सांसारिक हैं उन्हें यह स्पष्ट संदेश है कि दूसरों की सेवा करें, मदद करें, दान करें तो आपका कल्याण होगा। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं उन्हें ज़रूर कर लीजिए, इससे आप सेहत की समस्या से बचे रहेंगे।
वृश्चिक राशि के लिए सूर्य आपके सप्तम भाव से गोचर करेंगे। सप्तम भाव का सूर्य व्यक्ति को थोड़ा हॉटी नेचर देता है, यानी स्वभाव में गुस्सा बढ़ जाता है, थोड़ी तल्खी तेजी बढ़ जाती है, लेकिन प्रभाव क्षेत्र को भी बढ़ा देता है। कर्म स्थान के स्वामी हैं। आप देखेंगे आप कई लोगों का काम अकेले करने की हिम्मत लेकर आएंगे, या आपके बहुत सारे जो पेंडिंग कर्म हैं जो आप बहुत दिन से पूरा करना चाहते थे, किसी वजह से पूरे नहीं हो रहे थे, वह सारे काम आपके एक एक करके होने लगेंगे। हाँ, भाग दौड़ बहुत अधिक बढ़ी रहेगी और इस वजह से पारिवारिक जीवन में कुछ मनमुटाव आपका रहेगा अपने पार्टनर के साथ, उस पर आपको वर्क करने की ज़रूरत पूरे महीने बनी रहेगी, क्योंकि शुक्र जो स्वयं प्रेम के स्वामी हैं, ग्रह हैं, वह भी अस्त हो रहे हैं सूर्य के साथ यहीं पर। लेकिन विवाह के लिए तो यह अच्छा समय डेफिनेटली नहीं है, क्योंकि गुरु और शुक्र अस्त होते हैं तो विवाह नहीं होते हैं। बट सूर्य का यहाँ आना और शुक्र का यहाँ बैठना आप लोगों के लिए, बहुत सारे लोगों को विवाह के रिश्ते की बात पक्की होगी। यहाँ वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए यह एक खुशखबरी ज़रूर कही जा सकती है। जिन लोगों का विदेश से किसी तरह का संबंध है, बिजनेस है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम है, पावर या इलेक्ट्रिकल फील्ड में जो लोग हैं, इलेक्ट्रिसिटी का जिनका अप्लायंसेस का बिजनेस है, उन लोगों के लिए यह एक अच्छा समय ज़रूर कहा जा सकता है। सेहत को लेकिन लेकर आपको सावधानी रखनी चाहिए। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं उन्हें कर लीजिए। धनु राशि के लिए सूर्य का गोचर आपके छठे भाव से रहा। छठे भाव में सूर्य बहुत प्रसन्नता से गोचर करते हैं, यानी यहाँ वह रोग और शत्रु का नाश करते हैं। जो लोग मेडिसिन या लीगल प्रोफेशंस में हैं उनके लिए बहुत अच्छा यह समय कहा जा सकता है। अगर आप डॉक्टर हैं या मेडिकल प्रोफेशनल हैं तो अच्छा है। किसी हॉस्पिटल में आप काम करते हैं, मेडिकल फ्रेटर्निटी के लोग हैं, दवाइयाँ बेचने वाले हैं, उन सब के लिए यहाँ पर सूर्य अच्छा परिणाम देंगे। अगर आप लॉयर हैं तो आप देखेंगे आपके आर्ग्यूमेंट्स में शार्पनेस लेकर आएंगे सूर्य, और आप अपने केस के पहलुओं को अच्छे तरीके से प्रस्तुत कर पाएंगे। तो यहाँ डॉक्टर्स के लिए, लॉयर्स के लिए, जो लोग डिफेंस में हैं उन सब के लिए, यानी किसी तरह से जो दूसरों की सुरक्षा करते हैं उन सब के लिए यहाँ पर सूर्य तेजी लेकर आ रहे हैं। आप लोगों को काम में, वर्क प्लेस पे बहुत इम्प्रूवमेंट दिखाई देगी। वैसे भी सभी लोगों के लिए जो धनु राशि वाले के लोग हैं उन लोगों की नौकरी के क्षेत्र में उनको अच्छी तरक्की देखने को मिलेगी। सूर्य आपकी राशि के स्वामी बृहस्पति के साथ भी बैठे हैं। वैसे तो राशि के स्वामी का छठे भाव से गोचर करना अच्छा नहीं है, लेकिन सूर्य अभी उनकी भी प्रोटेक्शन करेंगे। तो धर्म के कार्यों में अगर मन लगाएंगे तो अच्छा है, क्योंकि सूर्य और गुरु धर्मात्मा योग बनाते हैं और यहाँ से दोनों आपकी राशि से बारहवें धर्म के भाव को भी देख रहे हैं। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं उन्हें ज़रूर कर लीजिए।
मकर राशि के लिए सूर्य का पंचम गोचर आपकी नौकरी और संतान के रूप में कुछ परिवर्तन आपको दिखा रहा है, यानी जॉब में कुछ चेंजेस होंगे और संतान को लेकर कुछ परिवर्तन उनकी अपनी ज़िंदगी में होगा, जिसकी वजह से आप कुछ कंसर्न्ड ज़रूर होंगे। संतान के ऊपर धन का खर्च बढ़ेगा, उनकी एजुकेशन के ऊपर आपका पैसा खर्च हो सकता है अधिक। अचानक से जॉब में चेंजेस हो सकते हैं, विशेष तौर पर जिन लोगों की भी जीवन की शनि की दूसरी साढ़े साती चल रही है, फिर वह देखेंगे पूरी तरह से उनका जॉब ट्रांसफॉर्म हो रहा है, यानी करियर ही ट्रांसफॉर्म हो रहा है। तो अगर आप कोई काम बहुत दिन से पेंडिंग था जो करना चाहते थे, अभी आप कर सकते हैं। कोई नौकरी बदलना चाहते थे, किसी तरह से घुटन महसूस हो रही थी, रास्ते नहीं दिख रहे थे, तो मकर राशि वाले लोगों के लिए अब धीरे-धीरे रास्ते खुलेंगे, क्योंकि शनि की साढ़े साती भी अपनी अंतिम ढलान पर है। सूर्य पंचम भाव से गोचर करते हुए नए रास्ते ज़रूर बनाते हैं। धन व्यय होगा और जैसा मैंने कहा था, सेहत और संतान, इन दोनों चीज़ों पर धन व्यय होता हुआ दिख रहा है। लेकिन वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं उन्हें कर लेंगे तो आपको चिंता की ज़रूरत नहीं रहेगी। कुंभ राशि के लिए सूर्य जो आपके सप्तम भाव के स्वामी हैं, चौथे भाव से गोचर कर रहे हैं और आपके दसवें कर्म स्थान को अपनी पूर्ण दृष्टि से देखेंगे। यहाँ देखिए, सूर्य कार्य क्षेत्र में परिवर्तन बड़े लेवल का इनिशिएट कर रहे हैं। वैसे भी जिन लोगों की जीवन की शनि की दूसरी साढ़े साती है, वह देखेंगे कि उनके काम में आमूल चूल यानी कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है। जॉब वाले बिजनेस में, बिजनेस वाले जॉब में इतने बड़े लेवल का चेंजेस लोग होते हुए देखेंगे। चौथे घर में सूर्य का गोचर बहुत अच्छा नहीं होता है। मन में व परिवार में कुछ चिंता, तनाव, विवाद सूर्य यहाँ पर देते हैं। सेहत को लेकर भी समस्याएं क्रिएट करते हैं। आपसी पारिवारिक जीवन में, खासतौर पर दाम्पत्य जीवन में कलह का कारण सूर्य बनते हैं। तो किसी तरह से भी अगर आप किसी ऐसी उलझन में फंसे हुए हैं पारिवारिक रूप पर, तो उसमें बिल्कुल हवा देने की कोशिश न करें, नहीं तो बात बिगड़ेगी। विवाह के लिए बिल्कुल अच्छा समय नहीं है सूर्य का वृष राशि में जाना, चौथे भाव से गोचर करना। वैसे भी देखिए तो सूर्य आपके साथ में विवाह के घर के मालिक बनते हैं और उन्हीं से गुरु और शुक्र जो दोनों विवाह के स्वामी हैं वह अस्त हो रहे हैं। तो गुरु और शुक्र अस्त होते हैं तो वैसे भी विवाह नहीं हो सकते हैं, तो शादी के लिए अच्छा समय नहीं है। सूर्य का यहाँ गोचर करना बहुत मामलों में आप लोगों को कुछ चिंताएं बढ़ा रहा है और परिवर्तन तो निश्चित तौर पर दे रहा है। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए उन्हें कर लीजिए। मीन राशि के लिए सूर्य तीसरे भाव से गोचर कर रहे हैं। तीसरा भाव परिवर्तन को दिखाता है।
आप लोगों की राशि के स्वामी बृहस्पति स्वयं तीसरे भाव में गए हैं, सूर्य के साथ हैं, वह भी परिवर्तन को दिखा रहे हैं। साढ़े साती भी आप लोगों की चल रही है। जिन लोगों की जीवन की शनि की दूसरी साढ़े साती है तो वह तो परिवर्तन निश्चित रूप से देखेंगे ही, क्योंकि जीवन की दूसरी साढ़े साती में परिवर्तन बहुत तीव्र होता है, खासतौर पर काम से जुड़ा हुआ, यानी प्रोफेशन कंप्लीटली ट्रांसफॉर्म हो जाता है। नौकरी वाले बिजनेस में, बिजनेस वाले नौकरी में चले जाते हैं। इतने बड़े लेवल के परिवर्तन लोगों को जीवन में देखने को मिलते हैं। हाँ, जो लोग भी किसी तरह का फ्रीलांस काम करते हैं, यानी जॉब नहीं करते हैं या बिजनेस में कमोडिटी सेलिंग नहीं करते हैं, वह देखेंगे उनके लिए बहुत अच्छा है। जो सामान नहीं बेचते हैं, सलाह बेचते हैं, उन मीन राशि वाले लोगों को यहाँ बड़े अच्छे मौके नए नए मिलेंगे, क्योंकि सूर्य और गुरु आइडियाज़ के भी प्लैनेट्स हैं ये दोनों, और तीसरा भाव आइडियाज़ को भी दिखाता है, वाणी को दिखाता है, कम्युनिकेशन को। तो जो लोग दूसरों को आइडियाज़ देते हैं या आइडियाज़ बेचने का काम करते हैं, सलाह देते हैं, जैसे doctors, chartered accountants, astrologers, lawyers, उन सब के लिए यहाँ पर बहुत बढ़िया है। जो लोग फिटनेस इंडस्ट्री में काम करते हैं उन लोगों के लिए तो ख़ास तौर पर सूर्य का यह परिवर्तन बहुत ही अच्छा हो रहा है। लेकिन परिवर्तन होगा बड़े लेवल पर, लाइफ में बहुत सारी चीज़ें बदलेंगी, ख़ास तौर पर ट्रांसफ़र जॉब में होगा बहुत लोगों का। अगर नौकरी नहीं बदली तो नौकरी करने की जगह ज़रूर बदल जाएगी। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं उन्हें आप ज़रूर देख लीजिए। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चाहें तो इसे भी कर सकते हैं। ईश्वर हम सबका कल्याण करें। हरिओम।